फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो का टॉपिक आज हमारे पास आया है Honda hornet 160R। और इस बाइक में क्या है कि हमने देखिए ये कैलिपर न्यू इंस्टॉल किया है, जो कि इस बाइक में बिल्कुल डिस्क ब्रेक काम ही नहीं करता था। अब देखिए बाइक बिल्कुल एकदम मस्त काम करने लगा है। देखिए परफेक्ट ब्रेक काम करने लगा। तो देखिए हम आपको दिखलाते ये हैं गाड़ी के ऑनर, जो कि भैया आपका बाइक का पहले डिस्क ब्रेक काम सही से करता था या नहीं करता था?
पहले नहीं करता था, अब करने लगा।
अब करने लगा है। तो देखिए ये हमने फाइनली कैलिपर न्यू इंस्टॉल किया है, तो ब्रेक काम करने लगा है बिल्कुल मस्त मलाई मक्खन। तो आपको देखिए कि ये जो है 8 नंबर का बोल्ट, इसको लूज़ करके इंजेक्शन के मदद से आप ऑयल डालेंगे तो आपका एयर निकल जाएगा और डिस्क ब्रेक प्रेशर आ गया। तो देखिए हमने 4 घंटा से इसमें लगा रहा इस बाइक में, तब जाके प्रेशर आया। अगर यही चीज़ है तो आप ऑनर से पूछ सकते हैं। हम लोग सुबह से
सुबह से यहाँ खड़ा।
आए हुए थे इस बाइक में हम लोग लगे हुए थे, तभी ये बाइक का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है ना। तो देखिए कस्टमर भी यही चीज़ कहना चाहते हैं, तो आपको मैं थोड़ा सा बतला देता हूँ कि डिस्क ब्रेक में कैसे एयर निकालते हैं। तो देखिए जैसे फाइनली ये है हमारा कैलिपर, और इस कैलिपर में क्या है कि पिस्टन होता है इस साइड, और पिस्टन ही प्रेशर यहाँ पर ठेलता है। इसी साइड जो है पिस्टन रहता है। और यहाँ ये जो आपको दिख रहा है ये 12 नंबर से जब हम लोग प्रेस करते हैं, ये जो ब्रेक हम लोग जब प्रेस करते हैं तो यहाँ पर 12 नंबर से ऑयल आता है, और हम लोग जब एयर निकालते हैं तो ये 8 mm का बोल्ट से हम लोग एयर निकालते हैं। मगर देखिए आपको मैं बतलाता हूँ कि कैसे आपको एयर निकालना है और प्रेशर बनाना है। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, जो ये 12 नंबर बोल्ट है इसको आपको ओपन करके आपको ब्रेक मार के चेकअप करना है कि यहाँ पर से ऑयल ऊपर आ रहा है नहीं। अगर यहाँ से ऑयल नहीं आ रहा है, अब दूसरा चीज़ है कि ये डिब्बा में आपको चेक करना है कि मोबिल है या नहीं। इस डिब्बा में मोबिल डाल के ये पाइपलाइन से यहाँ जाएगा और आपको ब्रेक प्रेस करके यहाँ ब्रेक ऐसे ऐसे आपको प्रेस करना है। फिर आपको यहाँ देखना है मोबिल आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर मोबिल आ रहा है तो फिर आपको ये पाइपलाइन जो जा रहा है यहाँ पर कैलिपर तक, इस पाइपलाइन में आपको देखना है ब्रेक दबा कर कि मोबिल आ रहा है या नहीं आ रहा है। जब इस कैलिपर पर मोबिल पहुंच रहा है फिर भी नहीं पिस्टन बाहर निकल रहा है, तो आपको क्या करना है, सिंपली ये जो कैलिपर है इसको आपको डायरेक्ट ही पूरा बाहर करके जो आगे वाला डिस्क होता है यहाँ पर आपको दिखला रही है जो मास्टर सिलेंडर, इसमें आपको फिटिंग करना है यहाँ पर 12 mm बोल्ट से, और यहाँ से आपको इससे प्रेशर बनाना है। फिर आपका जो पिस्टन क्या होगा, जो कैलिपर का आपका पिस्टन बाहर आएगा और फिर आपका प्रेशर बनेगा। अगर उससे भी आपको कोई दिक्कत है कि नहीं बनेगा तो आपको क्या करना है, देखिए फाइनली मैं आपको बताता हूँ। ये जो बोल्ट है इसको आपको ओपन कर देना है। ये ट्रिक बहुत ही आसान ट्रिक है, ये चीज़ आप आजमा सकते हैं। ये बोल्ट ओपन करके पूरा आपको बाहर निकालना है। फिर यहाँ से आपको जो मोबिल आ रहा है ये ब्रेक आपको प्रेस करते ही रहना है। यहाँ से आपको ब्रेक प्रेस करते ही करते करते रहना कम, जब तक यहाँ से मोबिल ऑटोमेटिक ना बिगने लगे ब्रेक प्रेस करने पर। तो जैसे यहाँ से आपको मोबिल बिगने लगे फिर आपको ये जो 8 mm का बोल्ट है इसको आपको फाइनली टाइट कर देना है। और जैसे ही इसको आप टाइट करेंगे फिर आपको ब्रेक यूज करना है जब तक थोड़ा अच्छा खासा ब्रेक में फील ना आने लगे। तो फिर आपको एक बार जो ये है ये कैप ओपन करके आपको दिखलाता हूँ। यहाँ पर से आपको 8 mm का रिंग रिंग से आपको ओपन करके फिर आपको एक हाथ से ब्रेक ऐसे चाप कराना और यहाँ से आपको एयर निकालना है। तो फाइनली यहाँ पर से आपको एयर निकलेगा, बबल्स वगैरह, तो आपका ब्रेक आपको देखिए डिस्क ब्रेक में क्या होता है, जो फ्रंट वाला वो तो बहुत ही आसान से बन जाता है, मगर जो रियर का होता है उसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो आपको घबराना नहीं है, थोड़ा टाइम लगेगा मगर आ जाएगा। मैं आपको जिस तरीके से बतला रहा हूँ कि आपको कैसे प्रेस करना है, देखिए जो आपको दिखला रहा हूँ थोड़ा दूर से, ये 8 mm का बोल्ट है, इसको आपको ओपन कर देना। फाइनली ओपन करने के बाद डायरेक्ट आपको ब्रेक ऐसे प्रेस करके रखना है और फिर इसको टाइट करना है। ये प्रोसेस आपको जब तक करते रहना है तब तक आपकी बाइक का जो पिस्टन होता है, आपको मैं दिखलाता हूँ, ये जो पिस्टन दिख रहा है अंदर साइड, ये जब तक ना हिलने लगे तब तक आपको यही प्रोसेस करते रहना है। और जैसे ही यही आपको प्रोसेसिंग होएगा तो वैसे ही आपका बाइक में प्रेशर आ जाएगा। फिर जब थोड़ा प्रेशर फील आने लगे तो आपको वो स्टेप नहीं यूज करना, फिर आपको स्टेप यूज करना है कि फिर से आपको ये बोल्ट को फाइनल टाइट करने के बाद थोड़ा सा लूज़ करके 2 सेकंड छोड़ देना, जितना भी बबल्स वगैरह रहेगा वो और निकल जाएगा। फिर आपका फाइनली प्रेशर आ जाएगा। जैसे देखिए हमने इस बाइक में एकदम बिल्कुल प्रेशर आ गया है और बाइक में क्या है ब्रेक पूरा लग रहा है। आपको मैं दिखला देता हूँ, ये पुराना कैलिपर है, तो देखिए ये पुराना कैलिपर है डिस्क वाला, जो कि ये पूरा ही जाम था बुरे तरीके से। इसका देखिए यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, ये लैंके वाला बोल्ट भी पूरा स्लिप था, किसी मैकेनिक ने खोलने का कोशिश किया तो ये नहीं खुला था, तो इसके कारण भी ये चेंज करना पड़ा। और ये जो पिस्टन है ये भी बहुत बुरे तरीके से यहाँ पर स्क्रैच वगैरह आया था, तो इसीलिए मैंने बोला कस्टमर को ये आप चेंज कर दीजिए। तो इसका जो प्राइस था वो लमसम 2200 के आसपास था, तो ये कस्टमर ने चेंज किया और अपना बाइक का प्रॉब्लम उसका सॉल्व हो गया। तो देखिए अब आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा बाइक में। अगर आपको थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दे। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे। Thanks for watching.